अगर इन्वेस्ट करना है तो एफडी में कर दो, दस साल में पैसा डबल हो जाएगा। अरे नहीं, इससे अच्छा तो म्यूचुअल फंड है, पाँच साल में ही पैसा डबल। ये तो सबने कहीं ना कहीं सुना ही होगा, लेकिन ये पैसा डबल होने का सीक्रेट क्या है, कभी सोचा है? सीक्रेट है compound interest. फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आप हमारे फ्यूचर के वीडियोस मिस ना कर दें। हम सब ने अपने बचपन में compound interest तो पढ़ा ही है। कैसे सौ रुपये एक साल में दस परसेंट इंटरेस्ट मिले तो एक सौ दस, अगले साल वही एक सौ दस, एक सौ बीस नहीं एक सौ इक्कीस, और तीसरे साल एक सौ तीस नहीं एक सौ तैंतीस बनता है। और इसी तरह आगे के सालों में भी हमारे पैसे को बढ़ाता जाता है, सब जानते हैं। लेकिन फिर भी जब हम अपने टाइम फ्रेम को बहुत लंबा खींच दें तो इसकी पावर कितने गुना मल्टीप्लाई हो जाती है हम इमेजिन नहीं कर पाते। चलिए इसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए आप 25 साल के हैं और कैसे भी करके 5 लाख रुपए सेव करके 15% rate of interest पे इन्वेस्ट कर देते हैं और इसके बाद पूरी ज़िंदगी एक रुपया भी और इन्वेस्ट नहीं करते। फिर देखते हैं ये 5 लाख रुपए साल दर साल 35-40 साल तक कितने गुना तक बढ़ जाते हैं। 5 साल में ये 5 लाख रुपए अप्रॉक्सीमेटली 10 लाख रुपए हो जाते हैं। 10 साल में हो जाते हैं 20 लाख, 15 साल में 40 लाख, 20 साल में 80 लाख, 25 साल में 1 crore 60 लाख। अब जो अगले 15 साल में होगा वो किसी चमत्कार से कम नहीं। 30 साल में ये 1 crore 60 लाख हो जाएंगे 3 crore 20 लाख। 35 साल में ये हो जाएंगे 6 crore 40 लाख, मतलब आपकी रिटायरमेंट एज होने पर। और 40 साल में ये हो जाएंगे पूरे 12 crore 80 लाख। केवल 25 साल की उम्र में सही से इन्वेस्ट किए गए केवल 5 लाख रुपए आपको 65 साल की उम्र में कैसे 13 crore रुपए जैसी मोटी रकम का मालिक बना देगा, विश्वास नहीं होता ना? अब समझ में आया कैसे वॉरेन बफे ने अपनी आधी से ज़्यादा संपत्ति 60 साल की उम्र के बाद कमाई है, सिर्फ और सिर्फ compound interest से। इसलिए तो दुनिया के महानतम वैज्ञानिक सर एल्बर्ट आइंस्टाइन ने ऐसे ही नहीं कह दिया था, compound interest is the eighth wonder of the world. He who understands it earns it, he who doesn't pays it. Compound interest दुनिया का आठवां अजूबा है। जो इसे समझता है इससे कमाता है, और जो नहीं समझता वो इसे लोन के रूप में भरता है। इसे समझना इसके फॉर्मूले को समझना नहीं, बल्कि लंबे समय में इसकी पावर को समझना है।
यही बात जो बफे जैसे लेजेंडरी इन्वेस्टर्स को अपने बचपन में समझ में आ गई थी, काफ़ी लोगों को अपने बुढ़ापे तक नहीं आती। इसलिए वो अपनी पूरी ज़िंदगी काम करते करते गरीबी या मिडिल क्लास में गुजार देते हैं। इस बारे में कुछ बफे ने ही कहा था, if you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die. अगर आप ऐसा कोई रास्ता नहीं खोजते जिससे आप सोते वक्त भी पैसा कमा सकें, तो आपको मरते दम तक काम करते रहना पड़ेगा। और compound interest इसी का एक बहुत ही सरल रास्ता है। लेकिन क्या आपने ये सोचा है कैसे मैंने पाँच लाख रुपए की कैलकुलेशन इतनी जल्दी करके दिखा दी? ज़रूर पहले से compound interest के फॉर्मूला में डाल के देख लिया होगा। या फिर अगर हम हर साल इस पाँच लाख रुपए में कुछ सेविंग्स ऐड करते गए तो आखिर में जाकर ये तेरह करोड़ का अमाउंट और कितना बड़ा हो जाएगा, कोई अंदाज़ा भी लगा सकता है? हाँ, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में बार बार डालकर ज़रूर देख सकते हैं, लेकिन वो भी तो एक लेबोरियस जॉब है। और वैसे भी कितने लोग वाकई में एक्सेल यूज़ करते हैं? कोई तो आसान तरीका होगा ये इतनी डेली कैलकुलेशन करने का। बिल्कुल है, rule of 72। Rule of 72 simply कहता है, मान लो बैंक एफडी आपको सेवन परसेंट रिटर्न दे रही है, तो 72 को सेवन से डिवाइड कर दो, जो कि आता है 10.2, लगभग 10 साल, मतलब 10 साल में पैसा डबल। वैसे ही मान लो आपको पाँच साल में पैसा डबल करना है, तो उस पर कितना रिटर्न कमाना पड़ेगा? उसके लिए 72 को 5 से डिवाइड कर दो, जो कि आता है 14.4, लगभग 14%। तो अब सवाल ये उठता है कि मान लीजिए आपने 10 लाख रुपए सेव कर लिए और इस पे हर साल 18% रेट ऑफ रिटर्न कमा रहे हैं, तो आप कितने साल में करोड़पति बन जाएंगे? 13 साल या 16 साल? नीचे कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। आगे के वीडियोस में हम ये भी देखेंगे कि रूल ऑफ 72 को कैसे हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एनालाइज करने में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी कुछ बातों के साथ जो हर इन्वेस्टर को पता होनी चाहिए। तब तक के लिए good bye, take care and thank you.